अगर आपने हमारी चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल से जल कर लिजिए और इस बेल के आइकन को प्रेस करके लिटेस वीडियो के अपडेट पाईए हमारा एक सर्वीन स्पून चार टेबल स्पून के बराबर है हेलो फ्रेंज विल्कम बैक टो एक इंडियन घर आज हम बनाने जा रहे है कैरमिल कस्टड यह हमने हार्निक कंपनी करिया है कभी कोई फ्रेंज आ जाए या कोई गेस्ट आ जाए हमारे घर पे तो हम जटपट से यह कैरमिल कस्टड बना सकते है पहले हम आपको बताएंगे कि इसके अंदर क्या है कोई भी कंपनी का आप यूज कर सकते है इसमें यह पाउडर है और यह सिरप है यह कैरमिल है तो आप इसे डारेक्ली यूज कर सकते हैं और किस तरी किसे यूज करेंगे यह हम आपको बताते है आदा लिटर दूद के लिए इतना क्यारेमुल क्रस्टेट वस हो गया आदा लिटर दूद को हम पका लेंगे एक बॉइल आने देंगे, एक उबाल आने देंगे इसमें एक उबाल आ चुका है, अब हम इसको मिक्स करेंगे एक बार ये मिक्स हो जाए गरम दूद में से हमने दो बड़े चमबच दूद निकाल दिया है अब हम जो पाउडर है कस्टड का वो इसमें डाल देंगे और इसे मिलाद देंगे फ्रेंज इसमें बिल्कुल भी शक्कर वगएरा दालने की जरूत नहीं है आलरेडी इसमें शक्कर वगएरा होती है बस इसे मिक्स करना है हमें और गरम दूद ये जो हमने बारिक गयस पर दूद रखा है उसमें हम अवारा मिक्सर मिला देंगे पिल्कुल भी ना रूंके बारिक गैस पे हम इसे कम से कम पाथ से साथ मिनिट तर मिक्स करेंगे आप देख सकते हैं फ्रेंज हमने प्याली रेडी करके रखी है इसमें हम कैरेमिल कस्टर डालेंगे इस तरीके से इसे डाले इस तरीके से हमें इसे स्प्रेट करना है हमने 900 ग्राम पावडर में आदा लीटर दूद यूज़ किया है और इसमें 6 चोटी प्याली बन चाहेगी छेओ प्याली पर हमने कैरमेल लगा लिया है और यहाँ पर कस्टड भी रेडी है पाश से साथ मिनिट तक हमने इसे अच्छी तरीके से मिला लिया है अब हम गैस बन करेंगे अब हम आईसे से इसे डालेंगे मिक्स करते जाए और प्यालियों में डालते जाए सो फ्रेंज हमने छे प्यालियों में कस्टड डाल दिया है और अब हम इसे पाच मिनिट थंडा होने देंगे, हलका सा गुन-गुना होने देंगे और फिर हम इसे रेफ्रिजरेट कर देंगे, फ्रिज में रख देंगे So friends, तयार है केरेमिल कस्टर्ड, यह बहुत ही easy सी रेसिपी है, आप इसे जरूर ट्राइ करें और अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई तो प्लीज इसे लाइक करें, शेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें Thank you friends